Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 36 जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से। और आज इसमें हम फिर से एक बार पाठ कंचा को जारी रख रहे हैं। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम कंचा नामक पाठ का दूसरा अंश पढ़ेंगे और समझेंगे। यह पाठ एक कहानी है जिसके लेखक टी पद्मनाभन है। पद्मनाभन, याद रखिएगा। नीचे दिए गए अंश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो चलिए जल्दी से एक बार नीचे दिए गए अंश को पढ़कर समझ लेते हैं। उसने हड़बड़ी में पुस्तक खोलकर सामने रख ली। रेलगाड़ी का सबक था। रेलगाड़ी रेलगाड़ी, पृष्ठ सैंतीस। घर पर उसने यह पाठ पढ़ लिया है। मास्टर जी बीच बीच में बेंत से मेज ठोंकते ठोंकते ऊंची आवाज में कह रहे थे, बच्चों, तुम में से कई ने रेलगाड़ी देखी होगी। उसे भाप की गाड़ी भी कहते हैं, क्योंकि उसका यंत्र भाप की शक्ति से ही चलता है। भाप का मतलब पानी से निकलती भाप से है। तुम लोगों के घरों में चूल्हे में भी। अप्पू ने भी सोचा रेलगाड़ी, उसने रेलगाड़ी देखी है। छुक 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 छुक, यही रेलगाड़ी है। वह भाप की भी गाड़ी का मतलब। मास्टर जी की आवाज अब कम ऊंची थी। वे रेलगाड़ी के हर एक हिस्से के बारे में समझा रहे थे। पानी रखने के लिए खास जगह है। इसे अंग्रेजी में बॉयलर कहते हैं। यह लोहे का लोहे का बड़ा पीपा है जिसके अंदर वो पानी रखते हैं। लोहे का एक बड़ा कांच का जार, उसमें हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे, बड़े आंवले जैसे। जॉर्ज अब अच्छा होकर आ जाएगा। जॉर्ज जब अच्छा होकर आ जाएगा तब उससे कहेगा। उस समय जॉर्ज कितना खुश होगा। सिर्फ वे दोनों खेलेंगे और किसी को साथ खेलने नहीं देंगे। उसके चेहरे पर चौक का टुकड़ा आ गिरा। अनुभव के कारण वह उठकर खड़ा हो गया। मास्टर जी गुस्से में हैं। अरे तू उधर क्या कर रहा है? उसका दम घुट रहा था। बोल। वह खामोश खड़ा रहा। क्या नहीं बोलेगा? वे अप्पू के पास पहुंचे। सारी कक्षा सांस रोके हुए उसी तरफ देख रही है।
उसकी घबराहट बढ़ गई। तो आपने देखा कि किस तरह से ये जिस बच्चे की कहानी है, असल में मास्टर जी तो रेलगाड़ी के बारे में समझा रहे थे तो उसको जो रेलगाड़ी के बारे में पता था तो वो उसी के दिमाग में वही रेलगाड़ी आने लगी। फिर पता नहीं कौन सा सीन आने लग गया तो इतने में मास्टर जी गुस्से में आ गए और उन्होंने बोला, भाई तू वहाँ क्या खड़ा क्या कर रहा है? वो चुपचाप खामोश खड़ा रहा, कुछ नहीं बोला। तो इस तरह से अब आगे क्या होगा अगले अंश में समझेंगे। तो चलिए अब हम इस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर करने का प्रयास करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि मास्टर जी द्वारा पढ़ाया जा रहा सबक किस बारे में था? तो बहुत आसान उत्तर है, मास्टर जी द्वारा पढ़ाए जाने वाला सबक रेल के बारे में था। फिर प्रश्न नंबर दो, सिर्फ वे दोनों खेलेंगे। यहाँ किन दोनों की बात हो रही है उनके नाम लिखिए। किन दोनों की बात? जॉर्ज और अप्पू की बात, क्योंकि वो अपने दोस्त के बारे में सोचा था कि जॉर्ज आएगा या जिसके बारे में भी जिसका नाम जॉर्ज है, तो उसकी बात सोचने लग गया था वो। फिर प्रश्न नंबर तीन, रेलगाड़ी को भाप का यंत्र क्यों कहते हैं? रेलगाड़ी को भाप का यंत्र क्यों कहते हैं भाई? तो रेलगाड़ी को भाप का यंत्र भी कहते हैं क्योंकि जो उसका यंत्र होता है ना, वो भाप की शक्ति से ही चलता है। फिर उसके बाद है प्रश्न नंबर चार, भाप के और क्या-क्या उपयोग होते हैं सोच कर लिखिए। आपको पता है भाप के और उपयोग क्या होते हैं? जैसे भाप लेना हमारी सेहत के लिए भी उपयोगी है। जैसे सर्दी जुकाम हो जाता है तो डॉक्टर भी कहते हैं ना कि भाई आपने भाप ली, भाप लेने से आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और भाप से खाने की कई चीज़ें भी बनाई जाती हैं, जैसे ढोकला, इडली और क्या चीज़ जो आप सबको, आप में से बहुत बच्चों को पसंद होगी, वो होता है मोमोज, है ना। मोमोज भी भाप से ही बनते हैं। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आखिरी प्रश्न, प्रश्न नंबर पांच, मास्टर जी गुस्से में क्यों थे? मास्टर जी भले ही पाठ समझाते जा रहे थे, लेकिन अप्पू ना जाने कहाँ खोया था। उसने मास्टर जी की बात को सुना ही नहीं था, इसलिए मास्टर जी को अप्पू पर गुस्सा आया था। और ये आखिरी प्रश्न नहीं है, आखिरी प्रश्न है ये, भाप के अलावा पानी के अन्य दो रूप और कौन-कौन से हैं? तो कौन-कौन से हैं? एक तो बर्फ के रूप में पानी होता है और तरल रूप में, जिस रूप में हम पानी को पीते हैं, है ना। तो दो रूप भाप के अलावा क्या हो गए? बर्फ और तरल रूप का पानी। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और टेलीग्राम ऐप पर जो हमारा चैनल है loveneesh sirkiclass, उसको ज्वाइन करना ना भूलें। उसको ज्वाइन करने का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिससे आपको सारी वीडियोज़ के लिंक एक साथ एक जगह मिल जाएंगे। और ये भी याद रखना है, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं, नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहिए और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण अवश्य लगवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।